नमस्कार, आप देख रहे हैं अमर उजाला। मैं सृष्टि आपके लिए लाई हूँ राजस्थान की बड़ी खबरें। झुंझुनू के ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी ने युवाओं को भेड़बकरियाँ चराने पर मजबूर कर दिया है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि भ्रष्ट सिस्टम और वोट के सौदागर उनकी समस्याओं का समाधान नहीं कर रहे हैं। पेयजल और पानी निकासी की समस्या भी यहाँ विकट बनी हुई है। केकड़ी जिले में आंवला नवमी का पर्व धूमधाम से मनाया गया। महिलाओं ने आंवले के पेड़ की पूजा कर पति की लंबी उम्र और क्षेत्र की खुशहाली की कामना की। विभिन्न स्थानों पर धार्मिक अनुष्ठान हुए और भगवान के विशेष श्रृंगार के साथ भजन भी प्रस्तुत किए गए। राजस्थान सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा 2021 के पेपर लीक मामले में गहराई आती जा रही है। अभ्यर्थियों ने जयपुर में उग्र प्रदर्शन शुरू किया है। मुख्यमंत्री से वार्ता की मांग करते हुए कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने भी सरकार की असंवेदनशीलता पर सवाल उठाए हैं। उदयपुर के पूर्व राज परिवार के सदस्य और सांसद महेंद्र सिंह मेवाड़ का रविवार को निधन हो गया। उनका अंतिम संस्कार महास्तिया श्मशान घाट पर किया गया, जहां कई राजनेताओं और परिवार के सदस्यों ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। महेंद्र सिंह मेवाड़ का ब्रेन स्ट्रोक के बाद आईसीयू में निधन हुआ। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव में भाजपा की जीत का आश्वासन दिया है। उन्होंने कहा कि पार्टी ने मेहनती कार्यकर्ता सुखवंत सिंह को टिकट दिया है। यादव ने दावा किया कि भाजपा को सभी वर्गों का समर्थन मिल रहा है और कांग्रेस में बौखलाहट है। राजस्थान के पुष्कर में चल रहे अंतर्राष्ट्रीय मेले में भारतीय खिलाड़ियों ने कबड्डी मैच में विदेशी टीम को शिकस्त दी। भारतीय टीम ने 43 से 29 से जीत दर्ज की। प्रतियोगिता में देशी विदेशी सैलानी बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं। पुष्कर मेले के दौरान श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ने की उम्मीद है। करौली में मेला गेट के पास दो पक्षों में झगड़ा हो गया, जिसमें लाठी डंडे चले। इस झगड़े में छह लोग घायल हो गए, जिन्हें करौली जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया गया है। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। जैसे जैसे सलूम्बर उपचुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, नेताओं की बयानबाजी तेज हो गई है। कांग्रेस के गोविंद सिंह डोटासरा ने भाजपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस ने विकास किया है, जिसे भाजपा खत्म करना चाहती है। उन्होंने जनता से कांग्रेस प्रत्याशी रेशमा मीणा को समर्थन देने की अपील की। राजधानी जयपुर के सामोद थाना क्षेत्र में एक युवती को फार्म हाउस में बंधक बनाए जाने का मामला सामने आया है। युवती ने अपने भाई को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और उसे सुरक्षित बचा लिया। आरोपी फरार है और पुलिस उसकी तलाश में जुटी है।
केकड़ी जिले के सरवाड़ क्षेत्र में चारे से भरा ट्रक आग में जल गया। बिजली के तारों के संपर्क में आने से यह हादसा हुआ। चालक की सूझबूझ से ट्रक को गांव से बाहर ले जाने से कोई जनहानि नहीं हुई। दमकल ने दो घंटे में आग पर काबू पाया, लेकिन ट्रक और चारा पूरी तरह जल गए। राजस्थान सरकार ने सरकारी कॉलेजों के परिसर में सकारात्मकता लाने के लिए रंगों में बदलाव का निर्णय लिया है। 20 कॉलेजों के एंट्रेंस हॉल और मेन गेट को भगवा, व्हाइट गोल्ड और ऑरेंज ब्राउन रंगों में रंगा जाएगा। इस बदलाव से छात्रों में शिक्षा के प्रति प्रेरणा बढ़ाने की उम्मीद है। राजस्थान में सुबह और शाम की ठंड का असर स्पष्ट है, लेकिन दिन के तापमान में कोई खास बदलाव नहीं आया है। पिछले 24 घंटे में जैसलमेर में अधिकतम तापमान 36.8 डिग्री और सिरोही में न्यूनतम 13.2 डिग्री दर्ज किया गया। अगले एक सप्ताह में तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।